गुड इवनिंग एवरीवन, सबको गुड इवनिंग। एक बार कमेंट करके बताइएगा साउंड क्लियर है, आवाज़ आ रही है? गुड इवनिंग, एक बार सब सब एक बार कमेंट करके बता दीजिए साउंड क्लियर है, आवाज़ आ रही है, सुन पा रहे हो आप लोग सब, क्लियर है सब कुछ? सुधीर, अन, अनुज, प्रियांशु, सोमी, प्रिंस, निशी, प्रशांत, बहुत अच्छे। चलो आवाज़ क्लियर है, मतलब साउंड मतलब सुन पा रहे हो आप लोग? ऑल क्लियर? एक बार कम, आदित्य कुमार मिश्रा, बहुत अच्छे। तो चलो हम लोग का तो फिर से टीम बन गया है, जो जितना लाइव रहते थे सब आ गए। Rishikesh good evening, yes sir all clear. Priyanshu, Sudhir, हाँ सर क्लियर है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये सब्जेक्ट क्या है इसके बारे में जान ले। जहाँ पे यूनिट आ, मतलब यूनिट नहीं, सेमेस्टर फाइव में जहाँ पे हम लोग छोड़ के आगे बढ़े थे उसी चीज़ को हम लोग आगे ले जाएंगे, ठीक है। देखो आपको याद करना थोड़ा सा, थोड़ा मेमोरी ठीक होगा तो आपको याद होगा कि फिफ्थ सेमेस्टर में दो यूनिट स्टील का था, ठीक है। लिख देते हैं तब आप लोग समझोगे। पहले फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर में क्या क्या चीज़ें हैं वो आपको हम बता देते हैं, क्या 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 यहाँ पे आपको कोरिलेट करना है। जैसे आप अभी अभी जस्ट फिफ्थ सेमेस्टर का एग्जाम दे के आए हो और उम्मीद है कि आपका फिफ्थ सेमेस्टर, पांचवा सेमेस्टर का एग्जाम ठीक ही गया होगा, ठीक है। तो ये फिफ्थ सेमेस्टर हो गया और यहाँ पे हम लोग सिक्स्थ सेमेस्टर का बात कर ले रहे हैं, सिक्स्थ सेमेस्टर, ठीक है। देखो फिफ्थ सेमेस्टर में पांच यूनिट था, यहाँ भी सिक्स सेमेस्टर में पांच यूनिट है। यूनिट वन में हम लोग को पढ़ना था, यूनिट वन में क्या पढ़ना था? यूनिट वन में हम लोग को पढ़ना था टेंशन मेंबर और कंप्रेशन मेंबर। क्या था? Tension member and compression member, ये पढ़ना था, कंप्रेशन मेंबर। यूनिट टू में हम लोगों को पढ़ना था, यूनिट टू में पढ़ना था बीम के बारे में, बीम डिजाइन, स्टील बीम, ठीक है। यूनिट थ्री में पढ़ना था आरसीसी डिजाइन बीम, ठीक है। इंट्रोडक्शन था बीम का, singly reinforced beam, RCC beam था यहाँ पे, ठीक है। बीम के बाद हम लोग यूनिट फोर में पढ़े थे shear bond development length, four में पढ़े थे shear bond और डेवलपमेंट लेंथ, ऐसे चल रहा था टॉपिक डेवलपमेंट लेंथ। और यूनिट फाइव में आपको पढ़ाए थे कॉलम, यूनिट फाइव में पढ़ाए थे कॉलम, ठीक है। देखो एक चीज आप ये याद रखना कि ये आरसीसी कॉलम है ना, ये यहाँ पे भी है, ठीक है। आरसीसी कॉलम यहाँ पे यूनिट फाइव में है, वही सेम चीज पढ़ना है। यूनिट फाइव में कॉलम पढ़ाए थे, यहाँ पे कॉलम और फुटिंग पढ़ना है, कॉलम एंड फुटिंग पढ़ना है, फुटिंग पढ़ना, समझ रहा है ये चीज? यानी सर अगर ये वाला यूनिट को अगर हम लोग फिर से पढ़ेंगे तो छठा सेमेस्टर में काम आएगा, तो यस आपका यूनिट फाइव से जो क्वेश्चन है यहाँ पे यूनिट फाइव में पूछा जाएगा, जिसको हम दोबारा पढ़ाएंगे, ठीक है। पहला चीज देखो यूनिट वन में यहाँ पे पढ़ना है कनेक्शन, क्या पढ़ना है आपको? कनेक्शन, कनेक्शन, ठीक है, कनेक्शन पढ़ना है यूनिट वन में, ठीक है। उसके बाद यूनिट टू में आपको पढ़ना है बीम, यूनिट टू में पढ़ना, देखो क्या सिलेबस बनाया है बीम, फिर से आपको बीम पढ़ना है, कंपोजिट बीम, बिल्टअप बीम जिसको बोलो, it it would be better to say built up beam. तो इसका थोड़ा कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज होगा, ठीक है, जो कि अगर नहीं भी याद है तो हम करवा देंगे। ऐसा नहीं है कि फिफ्थ सेमेस्टर में आपको सब चीज लेके रखना, नहीं, हम एकदम फ्रेश फ्रेश हर एक चीज को पढ़ाएंगे। यूनिट फाइव में अगर मान लो कि जो फिफ्थ सेमेस्टर में नहीं पढ़ा है, चिंतित ना होना, ठीक है, हम इसको फिर से दोबारा कराएंगे, फ्रेश कराएंगे। ऐसा नहीं बोलें, कभी भी इस शब्द का यूज नहीं करेंगे कि ये पांचवा सेमेस्टर में पढ़ाया हुआ है वहां से पढ़ लेना, ये वर्ड यूज नहीं करेंगे। जो भी टॉपिक आएगा एकदम फ्रेश तरीके से पढ़ाएंगे, ये सोचकर पढ़ाएंगे कि आप लोग आज तक कभी पढ़े ही हो, पढ़े ही पढ़े हुए नहीं हो, एकदम नया नया टॉपिक नया नया तरीके से आपको बताएंगे, समझ गया। तो यूनिट टू में जो बीम पढ़ाएंगे, कोई जो भी टॉपिक आएगा पुराना वाला ही टॉपिक तो फिर से आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद यूनिट थ्री में आपको पढ़ना है T beam, RCC T beam, T beam या इसको फ्लेंज्ड बीम भी कहा जाता है, ठीक है, यूनिट थ्री में। और यूनिट फोर में पढ़ना है स्लैब, यूनिट फोर में पढ़ना है स्लैब डिजाइन, स्लैब डिजाइन, यानी फिर से तीन यूनिट आरसीसी का है, दो यूनिट स्टील का है, समझ में आ गया। तीन यूनिट पांच यूनिट में, यस सर क्लियर है। तो ये दोनों यूनिट है वो डिजाइन ऑफ स्टील का है, स्टील डिजाइन, स्टील डिजाइन का है, डिजाइन का है, और D E S I G N, और ये है आरसीसी डिजाइन, आरसीसी डिजाइन, ठीक है। तो दो यूनिट स्टील डिजाइन से और तीन यूनिट आरसीसी डिजाइन से, क्लियर हो गया यहाँ पे। सर आज ज्यादा हम टाइम इधर उधर बर्बाद नहीं करेंगे, कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस स्टार्ट कर दें, ठीक है। आज ऐसा ना हो कि आप बस यहाँ पे सिर्फ देख के जा रहे हैं कि ये क्या पढ़ना है वो कर, क्या पढ़ना है। देखो यूनिट वन में जो आपको पढ़ना है, ध्यान से सुनना, एक एक टॉपिक को हम डिटेल में बताएंगे, फिगर दिखाएंगे, अच्छे से समझाएंगे, सब क्लियर हो जाएगा, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
तो यूनिट वन में पढ़ना है डिज़ाइन ऑफ़ कनेक्शन। पहले आपको ये समझना चाहिए कि सर कनेक्शन होता क्या है और कनेक्शन किसके थ्रू देते हैं, कनेक्शन कनेक्शन देते क्यों है, what is the purpose of connection. दो मेंबर को जोड़ते हैं तो जहाँ पे ज्वाइंट बनता है वहाँ पे क्या-क्या फिनोमिनन होता है, क्या-क्या चीजें होता है, लोड कैसे ट्रांसफर होता है, क्या-क्या ऑप्शन है हम लोग को दो मेंबर को जोड़ने का। पिछला बार हम लोग नट बोल्ट पढ़े थे ना, इस बार वेल्डिंग पढ़ना है, इस बार हम लोग को रिवेट पढ़ना है। पिछली बार हम लोग बोल्टेड कनेक्शन पढ़े थे, बस उसी से मिलता जुलता रिवेट है, ठीक है। एकदम फ्रेश नया तरीके से हर एक चीज को डिटेल में बताएँगे। कभी भी इस वर्ड का यूज नहीं करेंगे कि पांचवा सेमेस्टर में ये वाला चीज तो पढ़वे किया होगा, ये वर्ड का यूज नहीं करेंगे। जहाँ पे टॉपिक आएगा उसको फिर से पढ़ाएँगे, दोबारा नोट्स कॉपी बनवाएँगे, जो चीज पढ़ा हुआ है उसको फिर पढ़ाएँगे, फिर से नोट्स कॉपी में उसको ड्रॉ करवाएँगे, लिखवाएँगे एक एक चीज। जैसे हमको पता है कि गेज आपको पता है क्या होता है, हमको ये भी पता है कि आपको ये पता है कि पिच क्या होता है, ठीक है। जब हम लोग होल बनाते हैं तो डायमीटर देते हैं, सब पता है कि पिच गेज आपको पढ़ा चुके हैं, एंड डिस्टेंस पढ़ा चुके हैं, एज पढ़ा चुके हैं। तो जो चीज पढ़ाया हुआ है उसको दोबारा पढ़ाएँगे, आपके कॉपी में फिर से नोट्स बनवाएँगे और उसको आपको याद रखना है। यानी फिफ्थ सेमेस्टर से उठाकर वहीं पे छोड़ दिए चीज, सिक्स सेमेस्टर में हर एक टॉपिक न्यू होगा, नया होगा, हर एक चीज को फ्रेश में पढ़ाएँगे, ठीक है। नहीं, जो रूल था वो रूल रहेगा, क्लास में ही नोट्स बनाना है और नोट्स आपको वीडियो के बाद देंगे। मतलब नोट्स जो है आपको जैसे पहले पढ़ा रहे थे ना कि नोट्स आप क्लास में ही बनाइए, वो वाला रहेगा, वैसे ही काम करना है। लेकिन क्लास के बाद ये जो हम जो भी लिखवाएँगे आज के क्लास के बाद आज का जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगा, हूबहू ये वाला पीडीएफ आपको दे देंगे क्लास के बाद। लेकिन क्लास में आपको लिखवाएँगे क्योंकि न्यूमेरिकल होता है ना, आपको पूरा मौका देंगे बनाने का, पूरा मौका देंगे छापने का, उतारने का, हर एक चीज नोट करने का, पूछने का, सबके लिए टाइम मिलेगा, नोट करने का टाइम देंगे, ठीक है। और साथ ही साथ पीडीएफ भी देंगे। क्लियर हो गया सबको? लैपटॉप में हो सकता है कि अभी नहीं चल रहा हो, इस पे हम लोग काम कर लेते हैं, ठीक है। लैपटॉप पे नहीं चल रहा होगा तो काम कर ले कर कर लेते हैं इस पे। देखो हम यही कहेंगे कि रिकॉर्डेड जो है वो आउटडेटेड है, ये एडवांस है। कोशिश करो लाइव का, लाइव से रिकॉर्डेड का नोट्स बनाने का, बाकी आपका मर्जी जो ठीक लगे। चलो ठीक है, इधर उधर का बात खत्म, जल्दी से आते हैं यूनिट वन पे। यूनिट वन में हम लोग को पढ़ना है डिजाइन ऑफ कनेक्शन। तो सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन है कि what is the connection, connection क्या होता है?
कनेक्शन क्या होता है, कनेक्शन क्यों करते हैं, कनेक्शन किन किन माध्यम से, डिवाइस से किया जाता है। सर कनेक्शन का मतलब क्या, याद करो स्टील स्ट्रक्चर का कनेक्शन, ये आरसीसी का नहीं, स्टील स्ट्रक्चर का कनेक्शन है, ठीक है। किस चीज का कनेक्शन है, स्टील स्ट्रक्चर का कनेक्शन है, ठीक है। तो इसमें I section आएगा, channel section, angle section, different type of section जो हम लोग पढ़े थे, फिर यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। फिर से आएगा उठ के I section, beam के लिए बेस्ट सूटेबल सेक्शन क्या होता है, which type of the section is best suitable for beam, तो आप बोलोगे I section, ठीक है। फिर क्यों होता है, क्योंकि इसका moment of inertia X axis के अबाउट अच्छा होता है, ज्यादा होता है। किस एक्सिस के अबाउट छोटू, एक्स एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये सब पढ़ेंगे। चलो, तो ये सिलेबस है आपका यूनिट वन का, जिसमें आपको पढ़ना है कि रिवेट कितने तरह का होता है, ठीक है। रिवेट पहले बताएंगे कि रिवेट होता क्या है, फिर आपको बताएंगे कि रिवेटेड कनेक्शन है क्या और रिवेटेड कनेक्शन कितने तरह का होता है, ठीक है। Types of rivet, riveted connection क्या है, कितने तरह के रिवेटेड कनेक्शन होते हैं, और जब हम लोग बताएंगे कि जब ज्वाइंट कर देते हैं तो ज्वाइंट का मजबूती, उसका इफिशियंसी कितना होता है, यानी जो ज्वाइंट बना है, दो मेंबर को जोड़े हैं, ठीक है, तो वो ज्वाइंट है वो कितना मजबूत है, उसका स्ट्रेंथ कितना है, स्ट्रेंथ ऑफ रिवेटेड ज्वाइंट, या इसके बाद इफिशियंसी भी हम लोग देखेंगे। डिजाइन करना है हम लोग को रिवेटेड ज्वाइंट का सर, और फोर एक्सियली लोडेड मेंबर, यहां से एक क्वेश्चन आएगा आपका सेमेस्टर के एग्जाम में, सिक्स मार्क्स का श्योर आएगा, न्यूमेरिकल आएगा, क्या आएगा, न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल, ठीक है। और और में रहेगा वेल्डिंग, ठीक है। रिवेट का एक क्वेश्चन रहेगा और और में रहेगा वेल्डिंग का क्वेश्चन, ठीक है। Types of weld, welded connection, permissible stress in weld, strength of weld. तो दो कनेक्शन पढ़ना है छोटू, ठीक है। आपके इस सेमेस्टर में दो तरह का कनेक्शन पढ़ना है, एक तो डिटेल में आपको रिवेटेड कनेक्शन पढ़ना है और आपको दूसरा डिटेल में वेल्डेड कनेक्शन पढ़ना है। तो टाइप्स ऑफ वेल्ड देखेंगे और उसके बाद टाइप्स ऑफ वेल्डेड कनेक्शन देखेंगे और उसका परमिसिबल स्ट्रेस और स्ट्रेंथ चेक करेंगे, ठीक है। Advantage and disadvantage of weld, design of fillet weld and butt weld for axially loaded column. अब यहाँ पे ये क्वेश्चन होता एराइज होता है कि सर ये यूनिट वन है एडीएस का, ये कैसा है, एडीएस का जो यूनिट वन है ये कैसा है, तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट न्यूमेरिकल टॉपिक है। पहला चीज, थ्योरी कम न्यूमेरिकल ज्यादा है, ठीक है। टॉपिक कैसा है सर, इजी टॉपिक है, आसान टॉपिक है। सर आसान टॉपिक कहने का मतलब इसका न्यूमेरिकल बनेगा, एक एक न्यूमेरिकल आपसे बनेगा, ठीक है। ये टॉपिक बहुत इजी है, बहुत आसान है, एक एक न्यूमेरिकल आपका इससे बनेगा, ठीक है। आ गया समझ में, आगे बढ़ जाते हैं।
Anshu Kumari Priyanshu sir axially loaded में कंप्रेशन होगा या टेंशन? एक्सियली लोडेड में भी कंप्रेशन और एक्सियली लोडेड में भी कंप्रेशन, ठीक है, कंप्रेशन टेंशन दोनों हो सकता है। एक्सियली लोडेड कहते किसको हैं, जल्दी से कमेंट करके बताएगा what is the meaning of axially loaded. एक स्टूडेंट बोला है सर एक्सियली लोडेड में टेंशन होगा कि एक्सियली लोडेड में कंप्रेशन होगा, जल्दी से बताओ what is the meaning of meaning of axially axially loaded member क्या होता है, कोई कमेंट करके बताओगे? एक प्रियांशु पूछा है कि सर ये एक्सियली लोडेड जो है वो कंप्रेशन होगा कि टेंशन होगा? प्रियांशु बोल रहा है कि हाँ सेंटर, बिल्कुल सही। जब सीजी पे लोड लगता है तो हम लोग बोलते हैं उसको एक्सियली लोडेड, ठीक है, एक्सियली लोडेड। तो जब सीजी पे लोड लग रहा है तो ये कंप्रेशन भी हो सकता है और टेंशन भी हो सकता है। एक्सियली लोडेड मेंबर में क्या हो सकता है, ये कंप्रेशन भी हो सकता है और टेंशन भी हो सकता है, ठीक है। तो जब हम लोग दो मेंबर को जोड़ेंगे ना, जैसे मान लो कि यहाँ पे दो प्लेट है, एक प्लेट यहाँ पे रहा और दूसरा प्लेट और होगा कोई एक, तो लोड कहाँ पे लगेगा? लोड जो लगाओगे ना वो सीजी पे लगाओगे, बीचों बीच में लोड लगेगा यहाँ पे। जैसे मान लो कि यहाँ पे एक ऐसे कहने को, कहने का मतलब है कि अगर एंगल सेक्शन है तो जो लोड हम लोग अप्लाई करेंगे या एज्यूम करेंगे कि जो लोड अप्लाई हो रहा है वो कहाँ पे अप्लाई हो रहा है, सीजी पे, यानी इसका सीजी कहीं यहाँ पे होगा। अगर एंगल सेक्शन को देखोगे तो एंगल सेक्शन का सीजी यहाँ पे होता है, यानी लोड है वो कहीं यहाँ पे लगेगा, सीजी पे एक्ट करेगा। और ये कंप्रेशन टेंशन दोनों हो सकता है, ठीक है। मान लो कि प्लेट में यहाँ से जुड़ा हुआ है ऐसे, तो यहाँ पे रिवेट वगैरह रहेगा, तो लोड कहाँ पे लगेगा, सीजी पे। लोड कैसा हो सकता है, कंप्रेसिव और टेंसाइल दोनों नेचर का हो सकता है। लोड लगेगा सीजी पे। When the load is applied at axially loaded CG, तो एक्सियली लोडेड। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बोलो, अगर इस तरह का लोड लगेगा तो इस तरह के लोड को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? जब लोड सीजी पे ना लगे और लोड जो है वो सीजी से कुछ दूरी पे लगे तो इस तरह के लोड को क्या बोलते हैं? ये जो लोड P1 है इसका क्या नाम है? क्या इसका नाम इसेंट्रिक लोड है? क्या हम सही बोले हैं? इसका नाम क्या है? इसेंट्रिक लोड। और जो डिस्टेंस होता है उसको इसेंट्रिसिटी कहते हैं। सही बोल रहे हैं कि नहीं? जो लोड अगर सीजी पे ना लगकर सीजी से दूर लगेगा तो उसको इसे इसेंट्रिक लोड बोलेंगे, और जो डिस्टेंस होगा that distance is called eccentricity. और इसेंट्रिसिटी दो होगा, एक एक्स एक्सिस से और एक वाई एक्सिस से, यानी इसेंट्रिसिटी ई एक्स भी होगा और इसेंट्रिसिटी ई वाई भी होगा। ई मतलब एक्स एक्सिस से दूरी और वाई एक्सिस से दूरी। चलो ठीक है, क्लियर हो गया।
हाँ, ये पूछ रहे थे कि हम सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं। तो पहले तो हम लोग दिमाग में ये अच्छे से आ, कहीं पे रख लेते हैं कि हम लोगों को यूनिट वन पढ़ना है जो कि इजी यूनिट है। इसमें दो तरह के कनेक्शन के बारे में डिजाइन करना है, दो तरह के कनेक्शन के बारे में डिटेल से पढ़ना है। एक है वो वेल्डिंग है, वेल्डेड कनेक्शन, दूसरा है रिवेटेड कनेक्शन। रिवेट के बारे में आपको डिटेल से पढ़ना है। पहला तो हम एक क्वेश्चन अभी बोल देते हैं कि अगर इंटरनल एग्जाम देने जा रहे हो ना, तो पहला क्वेश्चन यही पूछेगा कि what is rivet and what are the different type of rivet. कहीं पे लिखना है तो लिख लो, जो भी इंटरनल एग्जाम दोगे जिस भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हो, पहला क्वेश्चन ये आएगा कि रिवेट क्या होता है और रिवेट है वो कितने तरह के होते हैं। तो आप वहां पे पढ़ोगे कि शेप के आधार पे, मेथड ऑफ एप्लीकेशन, उसको किस तरह से हम लोग अप्लाई करते हैं, ज्वाइंट कैसा करते हैं, उसके आधार पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिवेट पढ़ेंगे। रिवेट में एक हेड होगा, सैंक होगा, सब आएंगे धीरे धीरे करके। तो पहला क्वेश्चन तो यहीं पे बनता है, चाहे तुम सेमेस्टर का एग्जाम दो चाहे इंटरनल में दो, जहां पे भी बैठो, पहला क्वेश्चन ये फिक्स हो गया कि what is rivet, rivet है क्या, and what are the different type of rivet. और याद रखना कि सेमेस्टर के पहले जब हम बोलते हैं कि ये क्वेश्चन आ रहा है, इसका मतलब आ रहा है। जब हम अभी बोल रहे हैं, इसलिए बोलते हैं ना कि कोर्स ज्वाइन करो, एडमिशन लो, आप एकदम अच्छे से, जो बोलते हैं ना पावरफुल स्टडी, हर एक टॉपिक को बढ़िया से याद करके एग्जाम में बैठोगे। डे वन से हम आपको गाइड करते रहेंगे कि कौन सा टॉपिक को डिटेल में पढ़ना है। और सिक्स्थ सेमेस्टर का वेटेज बहुत ज्यादा होता है आपका परसेंटेज बनाने में। छठा सेमेस्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि डे वन से, आज से अगरबत्ती या मोमबत्ती जला के कसम खा लो कि डेली पढ़ोगे, डेली लेक्चर देखोगे। क्यों देखना है? क्योंकि आपको अच्छा नॉलेज गेन करना है, अच्छे से सेमेस्टर का एग्जाम देना है। हम कोई आपको ये प्रॉमिस नहीं करते हैं कि यहाँ से पढ़ने के बाद जेई निकाल दोगे, एई बन जाओगे, कुछ नहीं। आपका नॉलेज बढ़ेगा, आपका लेवल है वो हाई होगा। बढ़िया से पढ़ोगे तो सब कॉम्पिटेटिव एग्जाम निकलेगा, नहीं तो सेमेस्टर नहीं निकाल पाता है, जेई क्या निकालेगा, समझ रहा है? सेमेस्टर जब तुम नर्वस आ जाओगे तो जेई का एग्जाम तो कहीं दूर चला जाएगा, ठीक है। तो वो चूरन बांटने वाला काम नहीं, बढ़िया से पढ़ोगे सब कुछ निकलेगा, नहीं पढ़ोगे गधा का गधा रह जाओगे। एकदम ये रियलिटी है। अंधा आदमी को अगर हम एफिल टावर दिखाएंगे तो वो क्या हाइट कभी देख पाएगा, उस खूबसूरती को देख पाएगा? तो आजकल यही चल रहा है, अंधा को ले जाके दिखाता है देखो यही एफिल टावर है, क्या करेगा, वही बिलीव करेगा, रहे चाहे नहीं रहे, समझा? तो हम ये बोल रहे हैं अल्टीमेट लास्ट यही है कंक्लूजन कि डे वन से बढ़िया से पढ़ाई करो, प्रिपरेशन करो। आदत अगर पढ़ने का लग गया ना तो ये हर जगह तुमको काम देगा। अगर आदत बिगड़ गया नहीं पढ़ने का तो हर जगह से बाहर चले जाओगे, हर एक कंपटीशन से बाहर हो जाएंगे। तो अपने लिए, खुद के लिए, ठीक है, मेहनत करना, ठीक है, पहले दिन से। और इस बार थोड़ा हाई एनर्जी के साथ रहेंगे क्योंकि छठा सेमेस्टर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसका वेटेज बहुत ज्यादा होता है जब आपका मार्कशीट तैयार होगा उसमें, ठीक है। तो साथ बने रहना, जैसे जैसे बोलेंगे वैसे वैसे काम करना, वहीं से क्वेश्चन आएंगे, वहीं से आपका मार्क्स अच्छा आएगा, ठीक है। बहुत अच्छे।
इस बार फोड़ फाड़ कर देना है, जो बोलते हैं ना कि 600 प्लस 620 625 अच्छे से एकदम पहले दिन से एक एक टॉपिक को पढ़ के रखना है। अगर अभी से पढ़ के रखोगे ना तो सेमेस्टर के एग्जाम में रिवीजन करने में आपको मदद मिलेगा, हेल्प मिलेगा। तो हम लोग यूनिट वन में दो चीज पढ़ेंगे कनेक्शन का। देखो पहले तो ये करते हैं कि कनेक्शन करते क्या, करते क्यों हैं, ठीक है। कनेक्शन कहाँ पे किया जाता है? जनरली जो हम लोग कनेक्शन की बात करेंगे, ध्यान से सुनना, जो रिवेटेड कनेक्शन या वेल्डेड कनेक्शन करेंगे वो स्टील मेंबर में करेंगे। लोहा का जो मेंबर होगा आई सेक्शन, चैनल सेक्शन या एंगल सेक्शन, उसमें कनेक्शन करेंगे। देखो जो मैन्युफैक्चर होता है ना फैक्ट्री में, वो एक लिमिटेड साइज का जो मेंबर है वो मैन्युफैक्चर होता है, ठीक है। रेलवे का तुम देखना, रेलवे का जो ट्रैक होता है, रेलवे का ट्रैक जिसको आप रेल भी बोलते हो, ठीक है, वैसे ट्रेन बोला जाता है जो व्हीकल होता है वो, तो जो रेल होता है, पटरी होता है, उसको देखना I section type का तुमको दिखेगा, उसका भी लेंथ है वो लिमिटेड होता है। अच्छा, ये हम लोग लिमिटेड लेंथ का क्यों बनाते हैं? क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन अच्छे से हो जाए। अगर बहुत ज्यादा लंबाई होगा तो ट्रांसपोर्टेशन करते समय बकलिंग हो जाएगा, मुड़ जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन करना डिफिकल्ट हो जाएगा। तो जो भी लोहा का member I section, channel section, angle section जो भी मैन्युफैक्चर किया जाता है वो एक लिमिटेड लेंथ का होता है। और स्ट्रक्चर जो बनता है वो एक कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर हम लोग बनाते हैं। तो स्ट्रक्चर बनाते समय दो या दो से अधिक मेंबर को एक साथ जोड़ना पड़ता है, ऐड करना पड़ता है, और जहां पे ज्वाइंट बनता है उसको कनेक्शन कहते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना, जैसे ये तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि यूनिट वन में क्या पढ़ना है, यूनिट टू में आपको स्टील पढ़ना है, जल्दी जल्दी निकाल रहे हैं। यूनिट थ्री में आपको टी बीम के बारे में पढ़ना है, ये सब पढ़ेंगे तो अभी समय बर्बाद करके क्या फायदा। चौथा जो ये यहाँ पे हम लोग को पढ़ना है, डिजाइन ऑफ स्लैब पढ़ना, स्लैब का डिजाइन। स्लैब एक प्लेट टाइप का स्ट्रक्चर होता है, इसी का डिजाइन करना, one way slab, two way slab, इसमें छड़ घुसा के बना देंगे, बस काम खत्म। तो जब इसमें हम लोग पढ़ेंगे तो अभी क्या बताए कि देखो ये स्लैब है, इसका लेंथ होता है एल एक्स बोलते हैं, इसका लेंथ है एल वाई, थिकनेस को डेप्थ बोलते हैं, यही डिजाइन करते हैं, कुछ नहीं, टाइम बर्बादी है। डायरेक्ट हम लोग जंप करते हैं अपने आज के टॉपिक पे, ताकि आप यहाँ से जब जाओ। और लास्ट यूनिट जो बोले थे आपको कॉलम और फुटिंग का, तो हम चाह रहे हैं कि जल्दी से ये सब हटाते हैं, काम का टॉपिक आपको बताते हैं जो याद रखने वाला है, जो आज कुछ लेकर जाओ जहां से आपको कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो यूनिट फाइव में आपको आरसीसी कॉलम और फुटिंग डिजाइन देखना है, ठीक है। तो पांच यूनिट है, पांचों यूनिट फिफ्थ सेमेस्टर के कंपेयर में, ध्यान से सुनना, सिक्स्थ सेमेस्टर है वो थोड़ा आसान है, पांचवा फिफ्थ सेमेस्टर के कंपेयर में सिक्स्थ सेमेस्टर आसान है। एस्टिमेटिंग के कंपेयर में टेंडरिंग एंड अकाउंट अगर आपको सब्जेक्ट मिला होगा तो वो इजी है। पहले जो हम लोग फिफ्थ सेमेस्टर में जो आरसीसी और स्टील पढ़े थे उसके कंपेयर में छठा सेमेस्टर में आरसीसी स्टील ज़्यादा आसान है। एकदम सीधा सीधा पढ़ते जाओ, समझ में आते जाएगा, ठीक है। तो छठा सेमेस्टर के कंपेयर में सिक्स्थ सेमेस्टर आसान है। हाँ, स्कोरिंग कम है क्योंकि ज़्यादा थ्योरी पेपर है, चार पेपर थ्योरी है और एक पेपर न्यूमेरिकल है। जो न्यूमेरिकल है वो यही advance design of steel, advance design of structure, जिसमें स्टील और आरसीसी पढ़ना है, ठीक है। क्या है कि सर अंशु जुनून हमेशा रहेगा। आदित्य क्या हो गया निशान, ठीक है। दुख का बात है कि न्यूमेरिकल पेपर एक ही है। हाँ हाँ ये आ, बिल्कुल एग्जैक्टली फोर्थ सेमेस्टर में स्टील अच्छा था, लेवल अच्छा था, ठीक है। मतलब आ, डर तो लग ही रहा था एग्जाम के पहले, जब तक क्वेश्चन पेपर दिखा नहीं, जब तक एग्जाम दिए नहीं, तब तक तो थोड़ा सा फियर रहता ही है। ये डर सिक्स्थ में भी रहेगा, ठीक है। आपके जूनियर हैं उनके पास भी डर रहेगा। अच्छा एक काम करो, बताओ रे गधा लोग, तुम लोग छठा सेमेस्टर में पहुंच गया, तुम लोग तो सब दुख भोग के छठा सेमेस्टर में पहुंचा है। जूनियर को गाइड नहीं करता है कि बिल्डिंग प्लानिंग और ड्राइंग कहाँ पढ़ना चाहिए। तुमको तो थोड़ा समझाना चाहिए कि बच्चा पैसा दे के फंस जा रहा है, फिर बाद में सेमेस्टर के लास्ट दिन दस दिन फिर JRS Mantra के ऊपर डिपेंडेंट डिपेंडेंट रहेगा। तो जब बच्चा आपसे पूछे तो खुल के जेआरएस के बारे में बोलो कि बिल्डिंग प्लानिंग एंड ड्राइंग जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे एक ही है, इसके अलावा कोई है भी नहीं। तो ये चीज़ को रखो बच्चों के सामने, ठीक है। भटक जाता है, फिर आएगा अगला सेमेस्टर में सर बर्बाद हो गए, लुट गए, खत्म हो गया, जिंदगी बर्बाद हो गया, क्या कर ले। उससे पहले उन लोगों को बच, बचा लो, सही रास्ता आपको दिखा दो, ठीक है। चलो आगे बढ़ा बढ़ते हैं। अंशु कुमार बोल बोले हैं सर बहुत गाइड किए। हाँ, आदित्य कुमार जिस कॉलेज से है, जीपी भोजपुर से, उसका तो नब्बे परसेंट बच्चा रहता है जेआरएस में, नाइन्टी परसेंट है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट <laughs> मिलते हैं नेक्स्ट क्या थी टॉपिक पे। अगला टॉपिक देखते हैं, ये लेक्चर वन है। देखो पहले ये समझो कि कनेक्शन होता क्या है। कनेक्शन में हम लोग क्या करते हैं कि दो प्लेट को, दो प्लेट या दो से अधिक प्लेट को एक साथ जोड़ा जाता है, ठीक है। ठीक है, आप किसी को जबरदस्ती मत करना, अभी पहले टॉपिक पढ़ लो, गाइड करने के लिए बोले थे, गाइड करिएगा। आगे देखते हैं, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे अच्छे से समझना, हम अभी क्या बताने जा रहे हैं, कनेक्शन। कनेक्शन क्या होता है, what is the meaning of connection, ठीक है। कनेक्शन, ठीक है, कनेक्शन क्या होता है? तो सर कनेक्शन होता है, ओके सर ठीक है, कनेक्शन होता है इसमें दो मेंबर को एक साथ जोड़ा जाता है। जहां यहाँ पे अगर ऑब्जर्व करोगे, देखोगे तो यहाँ पे एक क्या है, एंगल सेक्शन है, एक एंगल सेक्शन है। दूसरा क्या है, आप आपको दिखेगा एक प्लेट सेक्शन। प्लेट और एंगल को जोड़ा गया है, ठीक है, तो जोड़ा गया है तो इस डिवाइस को बोलते हैं फास्टनर। क्या बोलते हैं इसको? बांधने वाला बंधक, इंग्लिश में फास्टनर। फास्टनर यानी जो जोड़ता है उसको फास्टनर कहा जाता है। यहाँ पे जो फास्टनर है वो हो सकता है रिवेट, बोल्ट या पिन भी हो सकता है या वेल्डेड भी, वेल्डिंग हो सकता है। तो जोड़ा जा रहा है, यहाँ पे दो मेंबर को जोड़ रहे हैं, इसको बोला जाता है कनेक्शन, ठीक है, जहां पे दो मेंबर को जोड़ते हैं। अच्छा ये बताओ यहाँ पे जो कनेक्शन बना है ये कौन सा कनेक्शन है? जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये जो कनेक्शन है वो किसका है। हम ऑप्शन दे रहे हैं आपको, क्या ये रिवेट है, क्या ये बोल्ट है या वेल्ड है? जल्दी से बताओ। ए होगा, आपको देख के क्या लग रहा है कि दो मेंबर को जोड़ने के लिए यहाँ पे क्या किया गया है, रिवेट किया गया, बोल्ट किया गया या वेल्ड किया गया? क्या ऑप्शन होना चाहिए, ए बी सी, जल्दी से बताओ। कनेक्शन क्या होता है सर? कनेक्शन होता है दो या दो से अधिक मेंबर को हम लोग एक साथ जोड़ते हैं। साक्षी बिल्कुल सही है, सही है, बिल्कुल सही। वेल्ड किया गया, वेल्डिंग किए हैं, तो यहाँ पे जो कनेक्शन है इसको बोलेंगे वेल्डेड कनेक्शन। अब ये बताओ कि हम लोग कनेक्शन करते क्यों हैं, what is the purpose of connection, ठीक है, what is the purpose of connection, connection करते क्यों हैं? अच्छा ये बताओ, ये जल्दी से बताना तुम लोग, हम क्वेश्चन पूछेंगे तुम लोग आंसर देना। अगर इसको हम लोग खींचे, ये I section को इधर खींचे या इस मेंबर पे लोड लगाए, तो क्या इस मेंबर को खींचेंगे, ए मेंबर को खींचेंगे, तो क्या बी मेंबर है उसके ऊपर लोड जाएगा कि नहीं जाएगा? मान लो पी फोर्स से इसको खींचे तो क्या ये मेंबर अलग रहेगा, ये मेंबर अलग रहेगा, या दोनों मेंबर एक साथ आगे बढ़ेगा? मान लो ये टुकड़ा है, पीस है, तो अगर इसको हम खींचें तो मेंबर ए और बी दोनों साथ में आगे आएगा कि दोनों अलग अलग आगे आएगा? सिर्फ ए आ जाएगा, बी वहीं पर रह जाएगा, क्या होगा? ठीक है, साथ में आएगा, बिल्कुल। तो देखो यहाँ पे कनेक्शन करने से बिल्कुल सही कमेंट किया है कि कनेक्शन देने से या कनेक्शन करने से क्या होता है, लोड ट्रांसफर होता है। अगर यहाँ पे हम लोग इसको खींचे तो जो भी लोड लगाए हैं, ये लोड है, इस मेंबर पे क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। हम लोग एक कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर को कंप्लीट करने के लिए, एक कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है वो ब्रिज भी हो सकता है, एक कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर ट्रस भी हो सकता है या बिल्डिंग भी हो सकता है।
तो ये सब जो स्ट्रक्चर है इसको बनाने के लिए हम लोग मेंबर को कनेक्ट करते हैं और पर्पस ये होता है कि अगर एक मेंबर पे लोड लगे तो वो दूसरे मेंबर पे ट्रांसफर हो जाए, यानी दूसरा मेंबर भी उसको लोड को रोके, ये पर्पस होता है कनेक्शन का। ठीक है, आया समझ में? ये कनेक्शन क्या करता है, लोड को ट्रांसफर करने का काम करता है। तो अगर यहाँ पे देखोगे तो आपको दिखेगा रिवेटेड कनेक्शन, ये जो कनेक्शन है ये कहलाता है रिवेटेड कनेक्शन। ठीक है, यहाँ पे जो आपको कनेक्शन दिख रहा है ये कनेक्शन कहलाता है बोल्टेड कनेक्शन। यहाँ पे बोल्ट है, नट बोल्ट दिख रहा है, और यहाँ पे जो कनेक्शन है ये बोल्टेड कनेक्शन है। ठीक है, इसको फास्टनर भी कहा जाता है। हाँ, एक साथ दोनों जाएगा, लोड ट्रांसफर होता है कनेक्शन से, एक मेंबर पे लगने वाला लोड दूसरे मेंबर तक पहुंच जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखो ये जो कनेक्शन है इसको बोला जाता है पिंड कनेक्शन। ये आ, मतलब इसमें रोटेशन अलाउड है। जैसे यहीं पे ध्यान से समझो, अच्छे से देखो, दिखेगा आपको कि अगर इस पे हम लोग लोड लगाते हैं तो ये लोड है ना, इस मेंबर को अगर फिक्स कर दिए तो दोनों पे लोड जाएगा, यहाँ पे भी लोड लगेगा और ये जो मेंबर है मेंबर ए, ये बी मेंबर को भी खींचेगा। कनेक्शन देने से क्या होता है कि दोनों मेंबर एक साथ वर्क करता है, एक पे लगाया हुआ लोड दूसरे पे चला आता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो कनेक्शन आपको दिख रहा है ये क्या है, पिन कनेक्शन है। आ गया समझ में? पिन कनेक्शन में रोटेशन अलाउड है, हम लोगों को पिन कनेक्शन नहीं पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पे देखो वेल्डेड कनेक्शन। अच्छा, एक एक क्वेश्चन हम आपसे पूछते हैं कि वेल्डेड कनेक्शन है वो टेम्पोररी कनेक्शन है कि परमानेंट कनेक्शन है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। अगर वेल्डिंग कर दिए तो ये एक टेम्पोररी कनेक्शन है कि एक परमानेंट कनेक्शन है? जल्दी से कमेंट करके बताओ। वेल्डेड कनेक्शन है वो एक टेम्पोररी कनेक्शन है कि परमानेंट कनेक्शन है? परमानेंट, एग्जैक्टली परमानेंट कनेक्शन है। जब वेल्डिंग कर दिए तो कर दिए। अच्छा, टेम्पोररी कनेक्शन कौन कौन सा है? कौन सा ऐसा कनेक्शन है? नट बोल्ट एक टेम्पोररी कनेक्शन है, अगर खोल दिए तो पूरा डिसअसेंबल हो जाएगा, असेंबल कर दिए, बांध दिए, कस दिए, हो गया। अगर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है तो नट बोल्ट खोल दो, डिसअसेंबल कर दो, ठीक है, उसके बाद ले जाओ। रिवेट परमानेंट कनेक्शन है, रिवेट जो है वो एक परमानेंट कनेक्शन है। बोल्ट है वो एक टेम्पोररी कनेक्शन है। ठीक है, रिवेट कैसा है? परमानेंट कनेक्शन है। जब रिवेट का आपको प्रोसेस पढ़ाएंगे तब आपको समझ में आएगा। चलो यहां से टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं। टॉपिक ये रहा कि स्टील कनेक्शन। स्टील कनेक्शन का मतलब जोड़, दो मेंबर को हम लोग जोड़ते हैं। कनेक्शन का मतलब क्या होता है? कनेक्शन का मतलब होता है जोड़ना, ऐड करना। ठीक है, the various member of a steel structure like tension member. Tension member क्या होता है सर? एक ऐसा मेंबर जिसपे टेंसाइल नेचर का लोड लगता है। ठीक है, एक ऐसा मेंबर जिसपे टेंसाइल नेचर का लोड लगता है। तो यहाँ पे एक टेंशन मेंबर हम बना दिए हैं। तो ये जो टेंशन मेंबर है, ठीक है, टेंशन मेंबर, इस पे टेंसाइल फोर्स लग रहा है।
तो बहुत सारे, बहुत तरह का मेंबर होता है, tension member, compression member. Flexural member का मतलब क्या हो गया? फ्लेक्चरल मेंबर को हम लोग बीम कहते हैं। वैसा मेंबर जो इस, जिसमें बेंडिंग होता है उसको बीम कहते हैं। तो बीम, बी, आ, बीम है वो बेंड करता है और बेंडिंग को हम लोग फ्लेक्चरल भी कहते हैं। तो flexural member are connected by fastener. Fastener का हिंदी में बोले तो बंधक, बंधक बोल सकते हो। Fastener is a device which is use to connect, ठीक है, टू डिफरेंट मेंबर। फास्टेनर को अगर हिंदी में बोले तो बोल देंगे बंधक, बंधन, बंधन बनाने वाला, कनेक्शन बनाने, बनाने वाला एक डिवाइस है, डिवाइस, ठीक है। तो फास्टेनर का मतलब क्या होता है? एक डिवाइस जिससे हम लोग कनेक्शन करते हैं। तो फास्टेनर आर फॉलोइंग टाइप क्या हो सकता है? एक रिवेट हो सकता है, बोल्ट हो सकता है, पिन हो सकता है और वेल्ड हो सकता है। तो रिवेट और वेल्ड ये दो हम लोग को सेमेस्टर के एग्जाम में पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा बोल्ट ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। जनरली रिवेट का जो कनेक्शन किया जाता है ये डब्ल्यू एस एम पे किया जाता है, बोल्ट का कनेक्शन एल एस एम पे करते हैं, वेल्ड का कनेक्शन डब्ल्यू एस एम पे करते हैं, ठीक है। Generally working stress method, limit state method, working stress method, ये हो गया वेल्डेड का, रिवेट का, ठीक है। ये मतलब जनरली ये ओल्ड तरीका है, ये रिवेटिंग कनेक्शन है, ये एक पुराना तरीका है, वेल्डिंग भी पुराना तरीका है, बोल्ट अभी न्यू फैशन में आया है, ठीक है। जितना भी पुराना ब्रिज देखोगे जो 100 साल पहले या 100, 120 साल पहले का जो ब्रिज है, सब में आपको रिवेटेड कनेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीज समझ में आ गया होगा कि various member of steel structure like tension member, compression member and flexural member are connected by fastener. और ये जो फास्टेनर है वो रिवेट हो सकता है, बोल्ट हो सकता है, पिन हो सकता है या वेल्ड हो सकता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। The force acting on one member is transfer to the other member through fastener. Fastener देखो, जैसे यहाँ पे रिवेट लिखते, बोल्ट लिखते, उसके जगह पे फास्टेनर लिख दिए। फास्टेनर का मतलब सब हो गया, फास्टेनर का मतलब वेल्ड भी हो गया, फास्टेनर का मतलब एक डिवाइस जो है वो रिवेट भी हो गया। तो रिवेट के थ्रू या फिर वेल्ड के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, लोड ट्रांसफर करने का काम करते हैं। अगर दो प्लेट है तो दोनों प्लेट आपस में खिसक सकता है, अगर दोनों को जोड़े नहीं तो। एक के ऊपर दूसरा प्लेट रख दो और उसको खींचोगे तो क्या हो जाएगा, अलग-अलग हो जाएगा। लेकिन अगर वहीं पे हम लोग क्या कर दे कि इसमें, इसमें क्या लगा दे, रिवेट वगैरह दे दे या वेल्डिंग कर दे, तो दोनों एक साथ वर्क करेगा, एक पे लगाया हुआ लोड दूसरे पे ट्रांसफर हो जाएगा, समझा। तो the force acting on one member is transfer to the other member through the fastener. Bolt and pin are used where the member may be required to disassemble. अगर डिसअसेंबल करना है डिसअसेंबल करना है तो बोल्ट और पिन का यूज करो। Rivet and weld are permanent connection. जो रिवेट होता है और जो वेल्ड होता है वो एक तरह का परमानेंट कनेक्शन है। आपको हम बताएंगे रिवेट कितने तरह के होते हैं और रिवेट को कैसे यूज करते हैं, रिवेट को हम लोग किस तरह से यूज करते हैं। पहले होल किया जाता है ड्रिल करके, फिर रिवेट को गर्म करते हैं, फिर उसका हेड बनाया जाता है। तो अगला जो टॉपिक होगा उसमें हम रिवेट पढ़ाएंगे। अगले क्लास में टाइप्स ऑफ रिवेट चलेगा, रिवेट होता है क्या है, कितने तरह के रिवेट होते हैं और रिवेट का कनेक्शन किया कैसे जाता है, टाइप्स ऑफ रिवेटेड कनेक्शन भी देखेंगे, ठीक है। वेल्ड्स, रिवेट्स एंड वेल्ड्स। तो देखो रिवेट्स जो हो गया या वेल्ड हो गया वो एक परमानेंट कनेक्शन देता है। तो यहाँ पर रिवेटेड कनेक्शन लिख सकते हो, R I V E T D, riveted connection. यहाँ पे अगर वर्ड यूज करें तो रिवेटेड कनेक्शन हो गया एक वर्ड, और दूसरा वेल्ड्स के जगह वेल्डेड कनेक्शन जब लिखोगे तो वेल्डेड कनेक्शन लिखा जाता है, कनेक्शन ऐसे लिखते हैं। वेल्डेड जब कर दिए तो आप कनेक्शन वर्ड यूज करो, रिवेटेड कर दिए तो कनेक्शन वर्ड यूज कियो यूज करो। रिवेट का मतलब हो गया एक डिवाइस, वेल्ड का मतलब हो गया डिवाइस, समझ में आ गया, जिसका यूज हम लोग ज्वाइंट करने में करेंगे। तो riveted connection and welded connection are permanent connection, ये भी लिख सकते हो। Bolt connection, pin connection are used where member may be required to disassemble का मतलब होता है अलग अलग करना, अलग करना, अलग करना, खोलना। सर्विसिंग कराते हैं ना साइकिल का या बाइक का, तो उसको नट बोल्ट को खोल करके डिसअसेंबल करके साफ सुथरा करके फिर असेंबल कर दिया जाता है, ठीक है। ठीक है सर, चलो हो गया, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल रिक्वायरमेंट के अनुसार हम लोग काम करेंगे। चलो यहाँ तक सबको क्लियर है। आज तक का नोट्स है आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन पे। आज एक छोटा सा क्लास था, कल जो है वो हम लोग डिटेल में रिवेट क्या होता है ये पढ़ेंगे, रिवेट कितने तरह के होते हैं ये पढ़ेंगे, और किस तरह से रिवेटेड कनेक्शन देते हैं, और रिवेटेड कनेक्शन जो होता है वो कितने तरह का होता है, यानी ज्वाइंट कितने तरह का होता है ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं पे रहने दे रहे हैं, मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। सबको thank you. अगर लिखना है, छूटा हुआ है तो लिख सकते हो, अदरवाइज ये जो पीपीटी है, ये जो आपको पीडीएफ दिख रहा है, ये आपको प्रोवाइड करा करा दिया जाएगा एप्लीकेशन में, ठीक है। चलो सबको thank you. और टाइम है वो हम लोग मिलके डिसाइड कर लेंगे कि किस समय उचित रहेगा, क्योंकि आपका कॉलेज भी हो सकता है शुरू हो जाए। अगर आप कॉलेज नहीं जा रहे हो तो हम इसी टाइम पे रख देंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सबको thank you. और रेगुलर क्लास होगा बच्चा अभी से, ठीक है। जल्दी जल्दी हम लोग को सिलेबस कंप्लीट करके फिर मैराथन क्लास ज़्यादा लेना है। ज़्यादा जल्दी सिलेबस कंप्लीट करेंगे तो ज़्यादा आपको मैराथन क्लास मिलेगा, ठीक है। सबको thank you.